हेलो स्टूडेंट्स डाउट हट चैनल में आपका स्वागत है आज हम करेंगे कक्षा दस्वी गणित की प्रशनावली आठ दस्मलावच्यार के परसम संक्या तीन से पहला पार्ट है साइन स्केर 63 डिगरी जमा साइन स्केर 27 डिगरी बटे को स्केर 17 डिगरी जमा को स्केर 73 डिगरी यहां पर हम इनको पहले बदलेंगे साइन स्केर या तो हम 63 को बदलें या 27 को बदलें क्योंकि हमारे पास उत्तर होता है साइन स्केर थीटा जमा कोस्केर थीटा बराबर एक यहाँ पर हमें किसी भी एक साइन को कोस्ट में बदलना पड़ेगा अब साइन कोस्ट में कब बदलता है जब उसको हमें 90 डिगरी से निकालते हैं साइन 90 घटा थीटा बराबर होता है कोस्ट थीटा साइन कब बदलेगा कोस्ट में जब 90 माइनस थीटा होगा तब साइन बदलेगा कोस्ट में तो हमें यहाँ पर किसी भी एक को बदलना है कोस्ट के अंदर तुस एंगल को हम घटाएंगे 90 के अंदर से तो यहाँ पर हमें इसको बदल लेते हैं दूसरे को साइन 63 डिगरी का वर्ग जमा यहाँ पर साइन 27 डिगरी का वर्ग है इसको बदल लेंगे हम साइन 27 को हम लिखेंगे 90 घटा 63 डिगरी हमें इसे कोन को बदलना है कोन को बदलने के बाद ही हम फिर sign को cost में बदल सकते हैं 27 को उने लिख लिए 90 डिगरी गटा 63 डिगरी 90 में से गटाएंगे 63 को 27 या आएगा बटे यही काम निच्चे करेंगे किसी एक को बदल लेते हैं यहाँ पर दोनों कोस में हैं तो हमें एक को कोस को में साइन में बदलना पड़ेगा को सत्रे डीगरी का वर्ग जमा इसको बदल लेते हैं पहले कोन को बदलेंगे 73 डीगरी को हम लिख सकते हैं 90 गटा यह बड़ा एंगल 17 डीगरी 90 गटा सत्रा कितना होता है 73 साइन 13 डीगरी का वर्ग जमा अब देखिए यहाँ से साइन 90 माइनस थीटा साइन 90 में से गटाने पर बदल जाता है कोस के अंदर साइन 90 गटा थीटा होता है कोस थीटा साइन है वो बदल जाएगा कोस में अगर हम थीटा को 90 में से गटाते हैं साइन 90 गटा थीटा होता है कोस थीटा यहाँ पर हमारे पास है साइन का वर्ग sin 90 माइनिस थीटा अगर cos थीटा के बराबर है तो sin का वरग 90 माइनिस थीटा भी हो जाएगा cos सुकेर या cos वरग थीटा यहाँ से हम लिख सकते हैं इसको sin 90 में से वटाने पर ही बदल जाएगा cos के अंदर यह हो जाएगा cos 63 degree बटे cos 17 degree का वरग जमा अब यहाँ पर हमने कोस को एंगल को गटा है 90 में से 90 कटा 17 डिगरी तो यहाँ पर कोस 90 में से गटाने पर बदल जाता है साइन में साइन बदलता है कोस में और कोस बदलता है साइन में यह आपको याद रखना पड़ेगा साइन 90 माइनस थीटा बरापर होगा कोस थीटा और कोस 90 माइनस थीटा बरापर होगा साइन थीटा यहाँ पर जो एंगल है वो एंगल यहाँ पर आ जाएगा तो हमारे पास यहाँ पर यही था साइन का वर्ग 90 गटा 63 यहां पर वर्ग हो तो यह वर्ग हो जाएगा तो यहां पर यह साइन का वर्ग बदल जाएगा कोस का वर्ग और थीटा है त्रेश्ट डिग्री इसी प्रकार नीचे कोस का वर्ग 90 गटा 17 डिग्री कोस बदल जाएगा साइन में तो कोस का वर्ग यानि साइन का वर्ग फिर होता है थीटा थीटा यहां पर जो 90 में से घटाया हुआ है सत्रे डीरी तो साइन सुकेर सत्रे डीरी यहां से यह हो जाएगा उपर हमारे पास अब देखो दोनों के दोनों कौन हैं जो वोगे समान साइन स्केर थीटा जमा को स्केर थीटा बराबर होता है एक साइन स्केर और को स्केर का मान एक तबी होता है जब दोनों के दोनों कौन बराबर हों दोनों कौन क्या हों बराबर तो यहां पर दोनों कौन क्या होगे बराबर 63, 63 तो यह हो जाएगा एक बटे निचे भी sin square theta जमा को square theta थीटा यहाँ पर है 17 degree दोनों कोण बराबर है तो यह भी हो जाएगा 1 और एक बटा एक यहाँ जाएगा मारा 1 tangent 90 गटा theta बराबर coat theta theta हो चाएए हो चाएए बी एंगल यहाँ पर कोण पुछ भी हो सकता है इनको आपने याद रखना है इसका दूसरा पार्ट करते हैं आपको अच्छे समझ में आज याएगा दूसरा पार्ट है साइन 25 डिग्री कोस 65 डिग्री जमा कोस 25 डिग्री साइन 65 डिग्री यहाँ पर भी हम वही काम करेंगे कोन को 90 में से घटाएंगे और फिर उसको हमें बदल देंगे साइन को कोस में या कोस को साइन में किसी एक को कर सकते हम हम अगर दूसरे को बदलते हैं तो पहले को ऐसे कैसा रखेंगे साइन 25 डिग्री इसको बदल लेते हैं कोस पहले बदलेगा कौन कौन है 65 डिग्री पैसट को हम ले सकते हैं 25 के रूप में 90 घटा 25 65 को हमने लिख लिया 90 घटा ये वाड़ा इंगल 90 में से घटाएंगे 25 तो 65 ही आएगा जमा यहाँ पर भी एक को बदल लेते हैं साइन 25 डिग्री गुणा कोस 90 माइनस थीटा थीटा यहाँ पर है 25 डिग्री कोस 90 माइनस थीटा हो जाएगा साइन थीटा यानि साइन 25 डिग्री कोस 25 डिग्री गुणा साइन 90 माइनस थीटा साइन 90 माइनस थीटा होता है कोस थीटा यह जाएगा कोस थीटा मारा है 25 डिगरी तो कोस 25 डिगरी अग्याल करेंगी इसको साइन 25 डिगरी गुना साइन 25 डिगरी यह जाएगा साइन 25 डिगरी का वरग जमा कोस 25 डिगरी गुना कोस 25 डिगरी यह जाएगा कोस 25 डिगरी का वरग अब देखिए यहांपर साइन सुकेर 25 दिगरी जमा को सुकेर 25 दिगरी यानि कि साइन सुकेर थीटा जमा को सुकेर थीटा थीटा मारा दुन्नों में क्या है? समान हिक जैसा है तो साइन सुकेर थीटा जमा को सुकेर थीटा होता है एक तो यह हो जाएगा एक ठीटा यहाँ पर कुछ भी हो लेकिन दोनों क्योंने चीए समान यह मारा आंसर हो जाएगा परसंद संक्या चार को करते हैं सही विकलप का चैन कीजिए यहाँ पर हमें चार विकलप दिये हुए हैं तो फैस्ट पार्ट है यहाँ पर हम नौ कोमल लेंगे तो हमारे पास अंदर आ जायेगा स्केर ए स्केर आगर्यस केर चेंटे का वरक अगा टेंजैन टेंजैने कांई का वरक वरक बफगा बराबर, नो गुना, अब देखिए सिकेंट स्केर, ए घटा टेंजेंट स्केर ही, कमान होता है, एक, पिछे हमने सुतर किया था, तो यहां से हमने मान लग दिया, नो गुना, एक यह हो जाएगा, नो, तो इसका जो बी पार्ट है, वो विकल्प सही हो जाएगा, सेकिन पार्ट करते हैं, कोस थीटा बटे साइन थीटा, घटा, कोसिकंट थीटा हो जाएगा, एक बटा साइन थीटा, यह पीछे हमने किया था, कोसिकंट थीटा होता है, एक बटा साइन थीटा, और टेंजन थीटा होता है, साइन थीटा बटे, साइन थीटा बटे कोस थीटा, और कोट थीटा का म हाँ फसके शाइनं होता है को कुषद ही टागए बोटे साइनं थिटा माल हम dzięki कर चुके तो अगे य्म करेंगे इसको लगुत्यमी लेंगे जैएगा को स्थीटा उपर आमारे पास आएगा कोस थीटा जमा कोस थीटा को भाग देंगे एक, एक की गुणा साइन थीटा से साइन थीटा जमा कोस थीटा को भाग देंगे कोस थीटा से एक, एक गुणा एक, एक परलगुत्तम आएगा साइन थीटा बागदी आमने 1 को साइन थिटा को 1 से साइन थिटा आएगा गुणा 1 साइन थिटा जमा साइन थिटा को बागदी आ साइन थिटा से 1 की गुणा कोस थिटा से कोस थिटा घटा साइन थिटा को बागदी आ साइन थिटा से 1 की गुणा 1 से 1 यहां पर अब सुत्र अलग जाएगा A जमा B और A घटा B कोज़ थिटा जमा साइन थिटा को एक घटा माल लेंगे और इसको माल लेंगे अलग कोज़ थिटा जमा साइन थिटा A हो जाएगा A कमारा B हो जाएगा A जमा B A घटा B ये होज़ेगा a² गटा b², सुत्तर होता मारे पास a जमा b गुना a गटा b, बराबर a का वर्ग गटा b का वर्ग, ये सुत्तर लगाएंगे यहाँपर sinθ, जमा कोजθ, वर्ग गटा a का वर्ग, A जमा B गुणा A गटा B A स्केर याने A का वर्ग गटा B का वर्ग जब निच्च आजएगा मारे पास साइन थीटा कोस थीटा देखो हमारे पास था यहां से A जमा B और A गटा B A का वर्ग गटा B का वर्ग बटे साइन थीटा गुणा कोस थीटा यहां पर सुत्र बन जेगा अब A जमा B का वर्ग A जमा B का वर्ग A जमा B का वर्ग होता है A का वर्ग जमा B का वर्ग जमा 2A B बोल लगाएंगे यहां पर A अमारा यहां पर है साइन थीटा वर्ग बी है कोस्ट थीटा तो बी का वर्ग जमा दो गुणा ए ए है हमारा साइन थीटा और बी है कोस्ट थीटा घटा एक का वर्ग एक बटे साइन थीटा गुणा कोस्ट थीटा अब देखिए आपर साइन स्केर थीटा जमा कोस्केर थीटा यह हो जाएगा, एक, जमा, दो साइन थीटा, कोश थीटा, घटा, एक, बटे में हैं साइन थीटा, कोश थीटा, एक से कट जाएगा, उपर बचेगा, दो साइन थीटा, कोश थीटा, बटे, साइन थीटा, उना, कोश थीटा, उपर नीचे सेम है, यह कट जाएगा, इस से, हमारे पास बचेगा, दो, तो इसका C पार्ट है वो सही होगा, C भी कलप सही होगा तीसरा पार्ट करते हैं सिकेंटे जमां टेंजेंटे गुणा एक गटा साइने सिकेंटे को में लिखेंगे एक बटा को से टेंजेंटे को साइने बटा को से गुणा एक गटा साइने निच्च को से रगुत तमाजे आएगा उप्रमारे पास आएगा एक जमा साइन ए गुणा में है एक गटा साइन है उप्रम गुणा करेंगे तो उन्हों की सुत्र बने जाएगा ए जमा बी ए गटा बी यहां पर ए कवर गयानि ए कवर गटा बी साइन ए वरग बटे को से यहां से मारे पास यह हो जाएगा एक गटा साइन ए का वरग बटे कोस ए अब एक गटा साइन सुकेर ए बराबर हो जाएगा कोस केरे बटे कोस ए क्यों क्योंकि साइन सुकेर ए जमा कोस सुकेर ए बराबर होता है एक तो यहां से एक पास बचेगा कोश चुथ वाग है एक जमा टेंजन्ट स्केर ए बटे एक जमाँ कोट्सकेर ए एक जमा टेंजेंट स्केर A बराबर होता है सिकेंट स्केर A और एक जमा कोट स्केर A बराबर हो जाएगा को सिकेंट स्केर A क्यों क्योंकि मारे पास उत्तर है सिकेंट स्केर A को लिखेंगे हम एक बटा को स्केर A क्योंकि secant A और cosecant A को लिखेंगे 1 बटा sin square A क्योंकि sin A और cosecant A एक दूसरे के उल्टे होते हैं यह पलट जाएगा उपरा जाएगा sin square A बटे cos square A और इसको हम लिसकते हैं sin A बटे cos A इस पूरे का वरग और sin A बटे cos A होता है tangent A वरग वरग है तो वरग आजाएगा तो यह हमारे पास आजाएगा tangent A का वरग जो D विकल्प है वो सही होगा